सब्सक्राइब कीजिए NoumanTechnology चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल स्क्रीन पर देखने के लिए।
क्या आपने कभी मोबाइल लेने से पहले अपने रैम के बारे में सोचा है कि आपको कितनी जीबी रैम की ज़रूरत है? आपने दो जी बी आपको रैम की ज़रूरत है, आपको तीन जी बी आपको रैम की ज़रूरत है या आपको चार जी बी रैम की ज़रूरत है? नहीं सोचा? तो चलिए सोच लेते हैं। मेरा नाम नुमान है, आप देख रहे हैं NoumanTechnology. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूँ रैम को लेके। तो रैम असल में कहते किसको है? आर ए एम, इसकी जो फुल एब्रीवेशन है वो है रैंडम एक्सेस मेमोरी। आपने ज़्यादातर स्कूल्स वगैरह में कंप्यूटर की जो है बुक में उसमें आपने ज़्यादातर पढ़ा ही होगा, बहुत से लोगों को नहीं भी पता, तो इसका मतलब है रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसको हम दूसरी ज़ुबान में टेम्प्रेरी स्टोरेज मेमोरी भी कहते हैं। आप अपने मोबाइल पे जब कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हैं या कोई भी एप्लीकेशन आप कह लें कि इंस्टॉल करते हैं या उसको आप यूज़ करते हैं, तो उसका जो डाटा होता है वो टेम्परेरी तौर पे हमारे रैम के अंदर जो है वो जो रैम के अंदर जो है वो स्टोरेज हो जाता है। अब ये डाटा उस वक्त तक आपके मोबाइल से जो है, आपकी रैम से जो है वो रिमूव नहीं होता जब तक आप इसको खुद से जो है वो रिसेंट ऐप को डिलीट ना करें या तो आप मोबाइल को ऑफ करके ऑन ना करें, ठीक है। तो ये जो रैम का जो काम होता है, ये आपके कोई भी एप्लीकेशन जब आप उसको लोड करते हैं तो उसको टेम्परेरी तौर पे स्टोर करने के लिए यूज़ होता है, तो इसलिए हम इसको टेम्परेरी स्टोरेज मेमोरी भी कहते हैं, ठीक है। तो और इसी रैम की बदौलत आप अपने मोबाइल में मल्टीटास्किंग का मज़ा भी ले सकते हैं। इसी रैम की बदौलत आप अपने मोबाइल में हैवी परफॉर्मेंस, हैवी गेमिंग जो होती है वो भी कर सकते हैं। तो रैम हमारे मोबाइल में इसलिए जो है वो बहुत एक अहम किरदार अदा करती है। जब भी आप मोबाइल लेने के लिए कोई फ़ैसला लेते हैं या अपना एक मोबाइल लेने के लिए अपना आप कोई भी आप बजट बनाते हैं, तो आप यही सोचते हैं कि आपको दो जी बी वाला मोबाइल लेना चाहिए या आपको तीन जी बी वाला मोबाइल लेना चाहिए या आपको चार जी बी वाला मोबाइल लेना चाहिए। जैसा कि दोस्तों पहले मोबाइल्स आते थे उसके अंदर आपको एक सौ अट्ठाईस एम बी रैम मिलती थी, आपको पाँच सौ बारह एम बी रैम देखने को मिलती थी, साथ ही साथ आपको एक जी बी रैम आपको देखने को मिल जाती थी। लेकिन आजकल के दौर में आपको कम से कम जो है वो दो जी बी रैम देखने को मिलती है Smartphones के अंदर। तो पहले सीन कुछ इस तरह का होता था कि पहले जो फ़ोन्स होते थे वो सीमेंस कैटेगरी में आते थे, जैसे नोकिया के फ़ोन्स आते थे। उसके बाद Samsung अपने जो क्या लेके एंट्री लेवल फ़ोन जो है वो लेकर आया एंड्रॉयड नॉर्मल बजट के अंदर, उसके अंदर आपको कुछ पाँच सौ बारह एम बी की रैम आपको देखने को मिल जाती थी। और अगर आप उससे थोड़ा सा ऊपर कैटेगरी में जाते थे तो आपको एक जी बी रैम ईजिली देखने को मिल जाती थी। लेकिन उस वक्त का जो दौर था वो कुछ और था। उस वक्त के जो एप्लीकेशन होते थे वो आपको कुछ केबीज़ में देखने को मिलते थे, ठीक है, या ज़्यादा से ज़्यादा आपको पाँच सात एम बी के आपको देखने को मिलते थे। और कोई बड़ा एप्लीकेशन भी होता था तो वो दस बारह एम बी से ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलता था। और अब क्या लें कि जो नॉर्मल एप्लीकेशन भी होता है वो भी आपका पचास सौ एम बी का चला जाता है। और अगर आप किसी क्या लेके गेम की बात करें तो आपके लिए डेढ़ सौ दो सौ एम बी की गेम तो एक नॉर्मल सी बात है। और अगर आप किसी हाई गेम की तरफ चले जाते हैं तो वो जी बी, डेढ़ जी बी, दो जी बी, ढाई जी बी तक की भी जा सकती है। तो वक्त के साथ साथ जो है वो Technology जो है वो इजाफा होता जा रहा है, हर चीज़ में ऑप्टिमाइजेशन होती जा रही है। इसी तरह जो है वो रैम भी बढ़ती जा रही है। अगर तो आपका कह लें कि अगर आपके घर में कोई ऐसा बड़ा बुज़ुर्ग है जो कि एक छोटे SmartPhone से एक बड़े SmartPhone की तरफ आ रहा है, यानी कि कह लें कि कोई अगर ऐसा कोई आपके अम्मी है, आपका अब्बू है या कुछ भी है या आपके कह लें कि ग्रैंड पेरेंट्स हैं, अगर आप उनको कोई Phone लेके देना चाहते हैं जो कि पहले बटनों वाला Phone यूज़ करते थे, फीचर Phone यूज़ करते थे और अब वो SmartPhone की तरफ आ रहे हैं, तो फिर तो आप जो है वो दो जी बी फ़ोन्स की तरफ ईजिली जा सकते हैं। लेकिन अगर आप आजकल के दौर में आपको अपने लिए कोई Phone परचेस करना चाहते हैं तो कम से कम आप तीन जी बी Phone के वेरिएंट के ऊपर आपको जाना चाहिए। लेकिन आप ज़्यादातर फ़ोन्स के आजकल जो वेरिएंट देखेंगे वो आपको नॉर्मली जो है वो चार जी बी के वेरिएंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि इसके अंदर जो है वो आपको मुख्तलिफ तरह की वैरायटी आपको देखने को मिल जाती है। अगर कोई SmartPhone अपना कोई मॉडल लॉन्च करता भी है तो उसके अंदर आपने देखा होगा कि एक ही SmartPhone के अंदर आपको दो जी बी रैम भी देखने को मिलती है, एक ही SmartPhone के अंदर आपको तीन जी बी रैम भी देखने को मिलती है और उसी मॉडल में आपको चार जी बी रैम भी देखने को मिलती है। यानी कि एक मॉडल अगर किसी कंपनी की तरफ से हमें देखने को मिलता है तो उसके अंदर आपको रैम के तीन तीन वेरिएंट्स आपको देखने को मिलती है। अब इसके पीछे रीज़न ये होती है कि कंपनी एक ही मॉडल में तीन अलग अलग वेरिएंट इस वजह से लॉन्च करती है कि हर बंदा अपने हिसाब से, अपने रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से कोई भी मॉडल जो है वो परचेज़ कर सके। तो अगर तो आप कह लें कि नॉर्मल यूज़र है आपका, अगर आप नॉर्मल से Facebook, ट्विटर वगैरह नॉर्मल से यूज़ करते हैं, ठीक है, Facebook, Instagram या यूट्यूब, तो आपके लिए तीन जी बी रैम जो है वो काफ़ी इनफ आपके लिए हो सकती है। लेकिन अगर आप कह लें कि मल्टीटास्किंग करते हैं, उसके अंदर आपका लें कि थोड़ा बहुत आपके कह लें कि मल्टीटास्किंग भी शामिल है, थोड़ी बहुत ही आपके लिए नॉर्मल गेमिंग भी शामिल है, और आप कह लें कि अभी मैं इसमें लाइट गेमिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, तो आपके लिए एक चार जी बी रैम का जो वेरिएंट है वो आपके लिए काफ़ी इनफ हो सकता है। लेकिन साथ ही साथ अगर आप एक हैवी गेमर हैं, जो आप कह लें कि जैसे आप पबजी वगैरह गेम्स खेलते हैं, कॉल ऑफ ड्यूटी गेम खेलते हैं, एसफाल्ट एट, एसफाल्ट नाइन, ऐसी गेम्स अगर आप प्रेफर करते हैं तो फिर आप कम से कम जो है वो छः जी बी रैम की तरफ आप जा सकते हैं। और अगर आप आठ जी बी गेम यानी आठ जी बी, आठ जी बी रैम वाला मोबाइल Phone लेना जो है वो ख़रीदना चाहते हैं तो उस वक्त आपको उस सूरत में लेना चाहिए जब तो आप Phone सिर्फ गेमिंग के लिए ही लेना चाहते हैं। अगर तो आप Phone सिर्फ गेम के लिए ही परचेस करना चाहते हैं तो फिर तो आपके लिए एक आठ जी बी का बहुत बेटर ऑप्शन हो सकती है। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल की जो भी आपकी ज़रूरत है, जो भी आपकी कह लें कि नीड है, उसके हिसाब से आपको उसी वेरिएंट का मोबाइल जो है वो परचेज़ करना चाहिए। अगर आप एट अ टाइम जो है वो बहुत हैवी गेमिंग इस्तेमाल करते हैं, पबजी भी है, कॉल ऑफ ड्यूटी भी है, एसफाल्ट नाइन भी है, एट अ टाइम भी आप तीन चार गेम में हैवी जो है वो गेमिंग आप अपने मोबाइल पे करना चाहते हैं तो फिर आप आठ जी बी वेरिएंट की तरफ जा सकते हैं, वरना आपके लिए तीन जी बी चार जी बी इनफ आपके लिए वेरिएंट आपको देखने को मिल जाएगा। और आजकल के दौर में कम से कम जो है वो चार जी बी वेरिएंट का आप यानी चार जी बी रैम वाला वेरिएंट जो मोबाइल Phone है वो आपको परचेस करना चाहिए, क्योंकि वो आजकल के दौर के हिसाब से एक नॉर्मल वेरिएंट जो है वो कहलाता है। क्योंकि चार जी बी के रैम के अंदर आपको कहने के आपको नॉर्मल गेमिंग का भी आपको अच्छा मज़ा मिल जाएगा, साथ ही साथ आपको मल्टी टास्किंग भी देखने को मिल जाएगी और आपके कह लें कि मोबाइल आपका इतना ज़्यादा स्लो भी नहीं होगा। अब खाली रैम ही जो है वो हमारे कह लें कि मोबाइल की परफॉर्मेंस जो है वो अच्छा नहीं करती, उसके साथ हमारा एक कह लें कि प्रोसेसर भी अच्छा होना चाहिए और साथ ही साथ हमारे Phone की जो ऑप्टिमाइजेशन है वो भी होनी चाहिए। अगर इसकी मैं छोटी सी आपको मिसाल दूँ तो आप एप्पल्स के Phone ले लें तो एप्पल्स का जो 11 प्रो मैक्स है उसके अंदर भी आपको चार जी बी रैम ही देखने को मिलती थी ये, और अब जो 12 प्रो आया उसके अंदर आपको छः जी बी रैम देखने को मिलती है। तो रैम के साथ आपको जो प्रोसेसर होता है वो भी आपके Phone की परफॉर्मेंस के लिए एक ज़्यादा कह लें कि उसकी मदद करता है। अब Apple के शुरू से ही जो है प्रोसेसर जो है वो बहुत ज़्यादा हैवी प्रोसेसर होते हैं, यानी आप यूँ समझ लें कि Apple का आप जो प्रोसेसर आप लेते हैं वो इस वक्त भी Apple का जो नया 12 प्रो में जो प्रोसेसर हमें देखने को मिलता है वो 5 नैनोमीटर बेस्ड है, जो कि अब तक किसी भी और ब्रांड ने अभी तक अपने मोबाइल Phone में जो है वो नहीं दिया। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लें कि एप्पल्स के चाहे रैम कम होती है लेकिन एप्पल्स के जो प्रोसेसर की परफॉर्मेंस है वो बहुत ही अच्छी होती है और साथ ही साथ उनकी ऑप्टिमाइजेशन भी जो है वो उनके Phone को इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाती है। अब यूँ समझ लें कि अगर आप आठ जी बी वाला कोई Phone लेते हैं और साथ ही साथ अगर आप आईफोन 11 प्रो मैक्स ले लेते हैं जिसकी कि चार जी बी रैम है, तो उनकी अगर आप स्पीड कंपैरिजन करेंगे, उसकी परफॉर्मेंस अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो आपको Apple से Phone की ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी। तो इसलिए यार ये रैम और साथ ही साथ आपका एक अच्छा प्रोसेसर और साथ ही साथ आपकी जो Phone की ऑप्टिमाइजेशन जो होता है, जो उसका सॉफ्टवेयर होता है, वो तीनों मिलकर आपके मोबाइल की जो स्पीड को जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ाते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ मेरी छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, ये सारे पॉइंट आपकी अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी आपके जहन में कोई सवाल रहता है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ मेरी वीडियो को यार लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मेरे Instagram पे मुझे फॉलो कर दीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलूंगा आपसे इंशाअल्लाह ताला अगले आने वाली वीडियो में। फ़िलहाल वीडियो में इतना ही। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। आपका दोस्त नुमान ताहिर, अल्लाह हाफिज़। और आज आपने बैकग्राउंड को इग्नोर करना है क्योंकि पीछे कलर हुआ है।